नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं इंडिया वॉइस और मैं हूं आपके साथ Yogesh Pandey. UP स्पेशल में रुख करेंगे खबरों का। गुरुग्राम से खबर है जहां पर मुलायम सिंह यादव का हेल्थ बुलेटिन जारी किया गया है। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव का हेल्थ बुलेटिन जारी किया गया है। हेल्थ बुलेटिन में हालत क्रिटिकल बताई गई है। नेताजी के इलाज के लिए विशेषज्ञ डॉक्टरों की टीम मेदांता में मौजूद है और नेताजी का लगातार इलाज चल रहा है। हालत क्रिटिकल बताई गई है डॉक्टरों की तरफ से। तो पिछले छह दिनों से मुलायम सिंह यादव, जो कि उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हैं और भारत के पूर्व रक्षा मंत्री भी रहे हैं, और ऐसे में उनका इलाज मेदांता अस्पताल गुरुग्राम में चल रहा है, जहां पर डॉक्टरों की टीम लगातार निगरानी कर रही है और उनका समय से समय के अनुसार हेल्थ बुलेटिन भी जारी किया जा रहा है। कार्यकर्ताओं और नेताओं की तरफ से लगातार दुआओं का दौर जारी है। लगातार उनके चाहने वाले मेदांता अस्पताल भी पहुंच रहे हैं और हालांकि इस कड़ी में अखिलेश यादव और रामगोपाल यादव अस्पताल में मौजूद हैं और उनकी तरफ से लगातार वहां पर पहुंच रहे लोगों से अपील भी की जा रही कि वो अपने घरों पर रहें और समय समय पर उनको जानकारी दी जाएगी मुलायम सिंह यादव के स्वास्थ्य को लेकर के। तो हेल्थ बुलेटिन जारी किया गया है जिसमें हालत क्रिटिकल बताई गई है। हाल ही में जिस तरीके से लगातार उनको स्वास्थ्य को लेकर के लगातार डॉक्टर टीम जो है निगरानी करती नजर आ रही है और ऐसे में जो हेल्थ बुलेटिन जारी किया गया है उसमें क्रिटिकल पोजीशन बताई गई है। अभी कहा गया है कि अभी भी स्वास्थ्य ठीक नहीं है, क्रिटिकल हालत बनी हुई है लगातार मुलायम सिंह यादव की। मुलायम सिंह यादव पिछले दिनों से मेदांता अस्पताल में भर्ती हैं, उनका इलाज चल रहा है। वहां पर एक डॉक्टर की टीम जो है लगातार उन पर निगरानी कर रही है और आचार्य प्रमोद कृष्णम भी इस दौरान अस्पताल पहुंचे हैं उनके स्वास्थ्य का हालचाल जानने। ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता प्रियम पाठक हमारे साथ फोन लाइन पर बने हुए हैं। चलिए, संपर्क नहीं हो पा रहा, फिर से जुड़ने की कोशिश करेंगे प्रियम से और जानेंगे कि क्या कुछ स्थिति बनी हुई है। तो लगातार नेताओं के पहुंचने का सिलसिला भी जारी है। इस दौरान आचार्य प्रमोद कृष्णम जो कि कांग्रेस के नेता भी हैं वो पहुंचे हैं अस्पताल में मुलायम सिंह यादव के स्वास्थ्य की जानकारी लेने। और ज्यादा जानकारी के साथ एक बार फिर से हमारे संवाददाता प्रियम पाठक हमारे साथ सीधे जुड़ फोन लाइन पर बने हुए हैं। प्रियम, क्या कुछ जानकारी है, क्योंकि मुलायम सिंह यादव का जो हेल्थ बुलेटिन जारी हुआ है उसमें अभी भी उनके हालत जो है वो क्रिटिकल बताई गई है।
बिल्कुल योगेश, देखिए नेताजी पिछले कई दिनों से मेदांता गुरुग्राम में जो एडमिट हैं उनका हालत अभी भी जो है काफी गंभीर बनी हुई है और लगातार अगर आप देखें तो वो विशेषज्ञ डॉक्टरों की निगरानी में है और और जो कंडीशन है वो लगातार क्रिटिकल बनी हुई है। डॉक्टरों का एक स्पेशल पैनल जो है वो नेताजी की देखभाल में लगा हुआ है और लगातार उनके जो कह सकते हैं समर्थक हैं उनके पहुंचने का तांता भी जो है अस्पताल पे लगा हुआ है। चाहे विपक्षी नेता हो, चाहे वो चाहे वो सपा के नेता हो या फिर विपक्षी पार्टी के नेता, सभी लोग जो है वो नेताजी को देखने के लिए वहां पे पहुंच रहे हैं।
हम्म।
कांग्रेस नेता प्रमोद तिवारी जो है वो भी आज जो है वो मेदांता पहुंचे हैं वहां पे उनका हालचाल लेने के लिए। अखिलेश यादव खुद वहां पर पिछले छह सात दिनों से वहां पे मौजूद हैं। जिस दिन से तबीयत नेताजी की खराब हुई थी, परिवार के अन्य सदस्य भी मौजूद हैं।
हम्म।
वो लगातार उनके पास उनके चाहने वालों का, उनके जो अनुयायी हैं, उनके जो समर्थक हैं, उनके पहुंचने का सिलसिला जो है वो जारी है। इससे पहले अभी सतपाल मलिक जो थे वो उनका हालचाल लेने के लिए वहां पर पहुंचे थे देखने के लिए। इसके अलावा अगर आप देखें तो कई जो मौजूदा वक्त में मंत्री हैं वो वहां पहुंच चुके हैं उनका हालचाल लेने के लिए।
हम्म।
डॉक्टरों की टीम जो है वो लगातार उन पर नजर बनाए हुए है, लेकिन जो हेल्थ बुलेटिन जारी किया गया है उसके मुताबिक मुलायम सिंह यादव की जो स्थिति है वो अभी भी काफी गंभीर बनी हुई है। आईसीयू के आईसीयू में जो है वेंटिलेटर पर नेताजी इस समय है और एक डॉक्टरों का स्पेशल पैनल जो है वो नेताजी का जो है नेताजी की निगरानी जो है वो कर रहा है, इलाज कर रहा है, लेकिन स्थिति अभी भी गंभीर बनी हुई है।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम सारी जानकारी देने के लिए। प्रियम पाठक हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़े, जिन्होंने बताया कि किस तरीके से लोगों के पहुंचने का दौर वहां पर जारी है। लगातार मुलायम सिंह के स्वास्थ्य को लेकर के लोग जानना चाहते हैं कि फिलहाल क्या स्थिति बनी हुई है। उत्तर प्रदेश के बलिया में पहुंचे बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र ने कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा पर हमला करते हुए कहा है कि राहुल गांधी को भारत जोड़ो यात्रा पाकिस्तान के पेशावर, कराची और इस्लामाबाद से शुरू करनी चाहिए थी, क्योंकि कांग्रेस की सरकार में ही ये देश हिस्सा जो है देश से वो विभाजित हुआ है, उसके बाद इससे तो कोई विभाजन नहीं हुआ है। तो वहां जहां तक कांग्रेस पार्टी का विषय है, उनकी यात्रा प्रारंभ होने के बाद उसमें अंतर विरोध, तनाव, टकराव जिस प्रकार से राजस्थान और अन्य राज्यों में है, तो उन्हें कांग्रेस जोड़ो यात्रा करनी चाहिए। इसके साथ ही कहा कि अपने परिवार को जोड़ने के लिए काम करना चाहिए। तो बड़ा हमला बोला गया है बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष की तरफ से। भूपेंद्र चौधरी ने यह बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस को दरअसल जिस तरीके से कांग्रेस के अंदर टकराव बढ़ता जा रहा है, कांग्रेस को अपने परिवार को जोड़ना चाहिए, कांग्रेस अपनी पार्टी को जोड़ने का काम करे, ना कि भारत जोड़ो यात्रा निकाले।
यात्रा कराची से, इस्लामाबाद से, पेशावर से शुरू करनी चाहिए थी, क्योंकि उन्हीं की सरकार के समय ये हिस्सा देश से विभाजित हुआ था। उसके बाद तो कोई विभाजन हुआ नहीं है। तो जहां तक उनके कांग्रेस पार्टी का विषय है, अब उसकी उनकी यात्रा प्रारंभ होने के बाद जो कांग्रेस पार्टी है उसमें अंत विरोध, टकराव, तनाव किस प्रकार का राजस्थान में अन्य राज्यों में है, तो उन्होंने कांग्रेस जोड़ो यात्रा करनी चाहिए, अपने परिवार को जोड़ने के लिए काम करना चाहिए।
UP के बरेली जिले में लंपी वायरस के मामले लगातार गोवंश में बढ़ते जा रहे हैं। बरेली के ग्राम समसपुर में सैकड़ों आवारा पशुओं और घरेलू पशुओं में लंपी वायरल देखा जा रहा है। इंडिया वॉइस के संवाददाता सनी गोस्वामी ने खास रिपोर्ट तैयार की है, वो आप देखिए।
इस वक्त हम बरेली के समसपुर ग्राम में खड़े हुए हैं। हम आपको बता रहे हैं जो गौवंशीय पशु हैं उनमें लंपी वायरस का जो वायरस है वो देखा जा रहा है, जिसमें कि मोटे मोटे फोड़ों फोड़े पड़ रहे हैं जानवरों के और वो बैठ नहीं पा रहे हैं। आंखों में से आंसू और उनके मुंह से लार निकल रही है। ये बहुत बुरी बीमारी जो है जो पशुओं में आई है, जो गोवंश पशु है वो आई है। हम आपको दिखाना चाह रहे हैं समसपुर गाँव में। ये देखिए पीछे, ये आपको हम अपने कैमरामैन से कहेंगे दिखाएं, ये देखो जानवर है, ये खड़ा हुआ है, ये गौवंशीय पशु है और इसके पूरी तरह से शरीर पर फोड़े हैं, आंखों में से आंसू निकल रहे हैं। लोगों ने यहाँ पर दवाइयां लगाई हैं। कुछ ग्रामीण हैं, हम उनसे बात करना चाह रहे हैं क्योंकि इस गांव में सैकड़ों पशु ऐसे हैं आवारा और जो पालतू हैं जिनमें लगातार लंपी वायरस के मामले देखे जा रहे हैं और लोग कह रहे हैं कि सरकारी डॉक्टर केवल एक ही बार यहाँ पर आया है, उसके बाद में नहीं आया। ये लोग गरीब होने के बाद भी प्राइवेट इलाज कर रहे हैं। अम्मा, क्या नाम है आपका?
के कही
क्या कुछ यहाँ पे क्या कुछ इलाज कराया आप कल?
समसपुर को है डॉक्टर बात करवाओ आज हमें पंद्रह दिन हो गए सुई लगवा।
क्या दिक्कत क्या आ रही है? ऐसे कुछ खा रहा है?
कुछ ना खा रहा हो।
अच्छा, सरकारी डॉक्टर आया था फिर उसके बाद
एक दिन। उस कोई आओ ही ना, कोई जहाँ कोई ना, मैंने प्राइवेट इलाज कराओ जाओ।
तो क्या कुछ जब सरकारी डॉक्टर आया था क्या दवाई दी थी उसने?
गोली और एक ही चुपन की दवाई दे गई शीशी में एक में ना।
उससे कोई फायदा नहीं हुआ? तो ये अम्मा का कहना है कि जो डॉक्टर आए थे उन्होंने दो गोली दी थी, कुछ दवाई दी थी लगाने के लिए, लेकिन उसके बाद में कोई फायदा नहीं हुआ। यहाँ पे कुछ सरकारी डॉक्टर एक बार आए थे और दवाई देके चले गए थे। हम आपको बताना चाह रहे हैं ये समसपुर ग्राम में इसमें सैकड़ों ऐसे पशु हैं जो लगातार लंपी वायरस से यहाँ पे ग्रस्त हैं। नंद किशोर के साथ मैं सनी गोस्वामी, इंडिया वॉइस, बरेली। इस।
उधर प्रयागराज पहुंचे UP के डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने प्रदेश में डेंगू के बढ़ते मरीजों की संख्या पर चिंता जताई है। डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने कहा है कि डेंगू मरीजों की बढ़ती संख्या को लेकर सरकार सतर्क है। स्वास्थ्य महकमे को डेंगू मरीज के उपचार और उसके रोकथाम को लेकर जरूरी दिशा निर्देश दिए गए हैं। सरकारी अस्पतालों में दवाओं के साथ ही जांच के भी निर्देश दिए गए हैं। अस्पतालों में 10 बेड डेंगू मरीजों के लिए रिजर्व करने के लिए भी निर्देशित किया गया है। डेंगू के बढ़ते मरीजों पर डिप्टी सीएम ने यह चिंता जताई है। तो डेंगू के बढ़ते मामलों पर उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक ने चिंता जताई है। आपको बता दें कि प्रयागराज दौरे पर डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक पहुंचे हैं और इस दौरान उन्होंने तमाम सारी बातें कही हैं। लोगों से चर्चा के दौरान डेंगू के बढ़ते मरीजों पर चिंता जताते हुए उन्होंने कहा है कि अस्पतालों को 10 बेड आरक्षित करने के लिए, रिजर्व करने के लिए कहा गया है डेंगू के लिए। डेंगू के बढ़ते मरीजों को लेकर के जिस तरीके से उन्होंने व्यवस्थाओं का जिक्र किया, व्यवस्थाओं में कहा गया है कि सभी अस्पतालों को निर्देशित किया गया है, डॉक्टरों को निर्देशित किया गया है कि कोई भी मामला आए तो उसे हिला हवाले में न लिया जाए। संगीन जिस तरीके से गहनता से लिया जाए। और दूसरी बात, जिस तरीके से उन्होंने ये भी कहा है कि दरअसल सभी अस्पतालों में 10 बेड भी आरक्षित करने के निर्देश दिए गए हैं। ऐसे में लोगों को किसी भी तरीके की कोई दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा, डेंगू मरीजों को दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा। बावजूद इसके जिस तरीके की जो स्थितियां बनती नजर आ रही हैं उसको लेकर के ब्रजेश पाठक ने चिंता जरूर जाहिर की है। UP की राजधानी लखनऊ में सीएम योगी से टाटा समूह के चेयरमैन एन चंद्रशेखरन ने शिष्टाचार भेंट की है। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के बेहतर निवेश पॉलिसी और ईज ऑफ डूइंग business को टाटा सन्स जल्द कर सकता है उत्तर प्रदेश में बड़ा निवेश। इसी को लेकर अलग अलग क्षेत्रों में निवेश की संभावनाओं और उत्तर प्रदेश के चहुमुखी विकास पर चर्चा की गई है। तो टाटा समूह के चेयरमैन ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की है। क्षेत्रों में निवेश को लेकर के चर्चा की गई है और ये बताया जा रहा है कि जिस तरीके से निवेश को लेकर के उत्तर प्रदेश में जो स्थिति पैदा की गई है, जो बेहतर व्यवस्थाएं दी जा रही हैं लोगों को, ऐसे में निवेशक लगातार उत्तर प्रदेश में निवेश के लिए आ रहे हैं। और आज इसी कड़ी में टाटा समूह के चेयरमैन ने भी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की है और निवेश की संभावनाओं पर चर्चा की है। टाटा समूह के चेयरमैन ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की है और इस मुलाकात के दौरान कई क्षेत्रों में चर्चाएं की गई। टाटा समूह के चेयरमैन ने मुलाकात के दौरान बेहतर निवेश को लेकर के भी चर्चा की गई है, किस तरीके से उत्तर प्रदेश में निवेश किया जा सकता है और किस तरीके से व्यापार को बढ़ावा दिया जा सकता है, क्योंकि लगातार उत्तर प्रदेश सरकार जिस तरीके से दावा करती नजर आ रही है कि उत्तर प्रदेश में निवेशकों के लिए बेहतर पॉलिसी गाइडलाइंस तैयार की गई हैं और ऐसे में उत्तर प्रदेश में निवेशकों का आकर्षण बढ़ता नजर आ रहा है। और इसी कड़ी में आज टाटा के चेयरमैन, टाटा समूह के चेयरमैन ने भी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की है और निवेश के बारे में चर्चा की गई है। इस दौरान UP के सीतापुर में लगातार हो रही बारिश के चलते जनजीवन अस्त व्यस्त है। लहरपुर तहसील में 200 साल पुराना हनुमान मंदिर बारिश के चलते ढह गया। हालांकि दर्शन करने पहुंचे श्रद्धालुओं की किसी प्रकार की कोई चोट नहीं पहुंची। सुबह मंदिर में पूजा अर्चना के बाद जैसे ही श्रद्धालु बाहर निकले वैसे ही मंदिर भरभरा कर ढह गया। कई दिनों से हो रही बारिश होने के चलते यह हादसा हुआ है। इस हादसे में किसी प्रकार की कोई जनहानि नहीं हुई है। सीतापुर से एक खबर है जहां पर बारिश के चलते जनजीवन अस्त व्यस्त नजर आ रहा है और मंदिर ढह गया है बारिश के चलते। बता दें कि पिछले कई दिनों से बारिश हो रही है और जिसके चलते ये तस्वीरें जो आप टेलीविजन पर देख रहे हैं, ये मंदिर की तस्वीरें हैं जो कई दिनों से बारिश हो रही है और बारिश का शिकार ये मंदिर हुआ है और ढह गया है। हालाँकि मंदिर में लोग पूजा अर्चना करने पहुँचे थे, लेकिन जैसे ही मंदिर से पूजा अर्चना के बाद मंदिर से लोग बाहर निकले, वैसे ही ये मंदिर ढह ढहा गया, ढह ढहा कर। और हालाँकि किसी भी तरीके की कोई जनहानि होने की कोई खबर सामने नहीं आई है, किसी के हताहत होने की कोई खबर सामने नहीं आई है।
मंदिर है।
अच्छा।
ये कम से कम डेढ़ दो सौ साल पुराना होगा।
अच्छा, तो ये आज अचानक गिर गया है, कैसे गया?
हाँ।
कोई दिक्कत तो नहीं?
बरसात की वजह से, बरसात में आधा धुंध हुई है तो उसी की वजह से थोड़ा चिटका था, उसी दरार में पानी आ गया होगा, उससे फैल गया वो।
हाँ। हम्म। अच्छा अच्छा।
का मंदिर था, बहुत प्राचीन मंदिर है।
अच्छा।
ये कम से।
तो सीतापुर से खबर है जहाँ पर ये सैकड़ों वर्ष पुराना मंदिर था और पिछले कई दिनों से लगातार बारिश हो रही है। बारिश के चलते ये मंदिर ढह गया है। किसी भी तरीके की कोई हताहत होने की कोई खबर सामने नहीं आई है। बता रहे हैं लोग कि जिस तरीके से पूजा करने गए थे मंदिर में लोग और जैसे ही पूजा करके बाहर निकले उसके बाद देखा कि मंदिर ढह गया। UP के आगरा में बिना मानकों के हॉस्पिटल नहीं होंगे अब संचालित, जिसको लेकर स्वास्थ्य विभाग ने कार्रवाई करते हुए जनपद भर के अस्पतालों में 20 टीमें सर्वे के लिए भेजा है। वहीं स्वास्थ्य विभाग की कार्रवाई से अस्पतालों में हड़कंप मच गया है। सर्वे में हॉस्पिटल का पंजीकरण, बिल्डिंग की हाइट, उपकरण, बेसमेंट को देखते हुए कार्रवाई की जाएगी। वहीं अब तक 21 अस्पतालों पर कार्रवाई करते हुए चार अस्पतालों को सीज भी कर दिया गया है। एक अस्पताल के खिलाफ एफआईआर भी दर्ज की गई है और बाकी के खिलाफ नोटिस जारी किया गया है। स्वास्थ्य विभाग के 20 टीमें अस्पतालों का निरीक्षण करेंगी। आगरा से यह खबर है जहाँ पर कार्रवाई से अस्पतालों में अब हड़कंप मचा हुआ है। चार अस्पतालों को अब तक सीज कर दिया गया है और एक अस्पताल के खिलाफ एफआईआर भी दर्ज कराई गई है। अवैध हॉस्पिटल पर स्वास्थ्य विभाग का अब शिकंजा कसता नजर आ रहा है। लगातार स्वास्थ्य विभाग जो है अब सतर्क नजर आ रहा है। ब्रजेश पाठक लगातार जिलों का दौरा कर रहे हैं और ऐसे में स्वास्थ्य महकमे में हड़कंप मचा हुआ है। लगातार ये कहा जा रहा है कि जिस तरीके से स्वास्थ्य विभाग की मनमानी चल रही थी, लापरवाहियाँ तमाम सारी देखने को मिल रही थी, अब ऐसे में ये लापरवाहियाँ और मनमानियाँ अब नहीं चलने दी जाएँगी। साफ तौर पर उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक के सख्त निर्देश हैं।
उधर UP के अमेठी में संग्रामपुर थाना क्षेत्र के गाजियापुर रामगढ़ गाँव में उस समय हड़कंप मच गया जब चार दिनों से गायब युवक का शव उसी के चाचा के घर में फांसी के फंदे पर लटकता मिला, जिसके बाद परिजनों ने पुलिस पर आरोप लगाया कि पुलिस ने सूचना देने के बाद भी चार दिन पहले ही केस दर्ज नहीं किया था। तो अमेठी से ये खबर है जहाँ पर लापता युवक का शव मिला है और सबसे बड़ी बात है कि उसी के घर पर लटका, उसी के चाचा के घर पर लटका हुआ शव मिला है। परिजनों ने पुलिस पर लापरवाही का गंभीर आरोप लगाया है। पुलिस ने समय रहते केस नहीं दर्ज किया, ये आरोप लगाए गए हैं परिजनों की तरफ से। और कहा गया है कि अगर समय रहते मामले को दर्ज कर लिया जाता तो शायद युवक की जान बच जाती और युवक की खोजबीन की जाती तो शायद युवक को खोजा जा सकता था। रुक करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर का। नोएडा से बड़ी खबर आ रही है जहाँ पर सेक्टर तीन में केमिकल फैक्ट्री में भीषण आग लग गई है। दमकल की कई गाड़ियाँ आग बुझाने में जुटी हुई हैं। शॉर्ट सर्किट से आग लगने की आशंका जताई गई है। मौके पर राहत और बचाव का काम लगातार जारी है। आला अधिकारी मौके पर पहुँचे हैं तो दमकल की कई गाड़ियाँ आग बुझाने में जुटी हुई हैं। नोएडा से यह खबर है, आपको बता दें कि शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लगने की आशंका जताई जा रही है। शॉर्ट सर्किट से आग लगी है ऐसी कही जा रही है बातें। मौके पर राहत और बचाव काम के लिए टीम पहुँची है और राहत और बचाव कार्य लगातार जारी है। नोएडा के सेक्टर तीन का मामला है जहाँ पर केमिकल फैक्ट्री में भीषण आग लगी है। शॉर्ट सर्किट बताया जा रहा है आग लगने के कारण। दमकल की कई गाड़ियाँ भी आग बुझाने में जुटी हुई हैं। नोएडा से इस वक्त की ये बड़ी खबर है। दर्शकों को बता दें कि शॉर्ट सर्किट से आग लगने की आशंका जताई जा रही है। तस्वीरों में भी आप साफ तौर पर देखें कि किस तरीके से धुएँ का गुबार उठ रहा है और ये आग की लपटें उठ रही हैं। साफ तौर पर अंदाजा लगाया जा सकता है कि आग कितनी भयावह है। और एक केमिकल के फैक्ट्री है नोएडा में सेक्टर तीन में एक केमिकल के फैक्ट्री स्थित है जहाँ पर आग लगी है। शॉर्ट सर्किट की वजह से बताया जा रहा है कि आग लगी है और मौके पर राहत बचाव कार्य जारी है। दमकल की कई गाड़ियाँ मौके पर मौजूद हैं। देखिए किस तरीके से धुएँ का गुबार उठ रहा है। आकलन इसी से लगाया जा सकता है कि कितनी भयावह आग लगी है और आग ने पूरी फैक्ट्री को अपनी चपेट में ले रखा है। ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता नितिन कुमार हमारे साथ फोन लाइन पर बने हुए हैं। नितिन, नोएडा सेक्टर तीन में ये केमिकल के फैक्ट्री में आग लगने के कारण शॉर्ट सर्किट बताई जा रही है, क्या कुछ और जानकारी आपके पास है अपडेट?
देखिए, बिल्कुल नोएडा के सेक्टर तीन में जो है एक कंपनी थी, उसमें केमिकल बनाया जाता था, उसमें जो है शॉर्ट सर्किट की वजह से जो आग है वो लग गई थी। तो उसमें शॉर्ट सर्किट देखा जा रहा है। उसमें जो तमाम आसपास की जो कंपनियाँ उनको सभी को खाली कराया जा रहा है। आग जो है काफी भारी लगी है, तो उसी को देखते हुए यहाँ पर दमकल विभाग की पाँच गाड़ी मौके पर जो है रवाना कर दी गई है। उसके बाद में पुलिस प्रशासन की बात की जाए तो प्रशासन वहाँ पर अलर्ट कर दिया गया है। आसपास की जो कंपनियाँ हैं वहाँ पर उनको जो है आसपास के लोगों को निकाला जा रहा है, आसपास के इलाकों के लोगों को जो है सभी को खाली कराया जा रहा है, क्योंकि आग जो है काफी तेजी से फैल रही है। केमिकल की फैक्ट्री थी तो उसकी वजह से आग जो है यहाँ पर ज्यादा फैल रही है, तो उसी को देखते हुए जो है आसपास के इलाकों को सभी को खाली कराया जा रहा है।
कितना नुकसान की आशंका जताई जा रही है नितिन?
ये देखिए, बिल्कुल अभी जो नुकसान की बात की जाए तो नुकसान इसमें काफी बताया जा रहा है कि नुकसान इसमें काफी इसलिए होगा क्योंकि केमिकल फैक्ट्री थी आसपास के एरिया के ये कवर कर सकती है, तो उसको जो है यहाँ पर इसमें एक कंपनी के अंदर केमिकल फैक्ट्री में जो यहाँ प्लास्टिक का प्रोडक्ट बनता था, तो उसी में जो है साथ के साथ जो आसपास की जो कंपनियां हैं तमाम इसमें काफी लाखों का नुकसान इसमें बताया जा रहा है कि आसपास की कंपनियों में प्लास्टिक का जो आसपास रखे रहते थे उनमें भी जो है नुकसान ना पहुंचे, उसको पहले जो है पूरी तरीके से जो अग्नि विभाग की जो गाड़ियां हैं वहाँ पर दमकल विभाग सभी वहाँ पर पहुंचा दी गई हैं गाड़ियां सभी, साथ के साथ उनके आसपास के इलाकों को सभी को खाली कराया जा रहा है। जी
नितिन, केमिकल फैक्ट्री है, जाहिर तौर पर लोग ये इस फैक्ट्री में काम करते रहे होंगे, तो क्या उन वो लोग सकुशल बाहर निकल पाए हैं अब तक?
जी देखिए, बिल्कुल जिस तरह जब शॉर्ट सर्किट के जो है ये आग लगी थी तो जो आसपास जो कंपनी के अंदर जो वर्कर काम कर रहे थे उनको जो सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया। उसमें जो देखा भी जा रहा है कि अभी कोई लोग फंसे तो नहीं आसपास में, जो पूछा जा रहा है उनके जो साथ में कर्मचारी काम कर रहे थे उनके मालिक को वहां पर बुला लिया गया। साथ ही मालिक से पूछा जा रहा है कि इसमें कोई फैक्ट्री के अंदर कोई और तो नहीं रहा है जो काम कर रहे थे कर्मचारी, उनसे भी बातचीत की जा रही है कि कोई अंदर तो नहीं है। लेकिन अभी तक की जो ये खबर आ रही है कि अभी कोई अंदर मौजूद नहीं है, जो सभी लोगों को बाहर निकाल लिया गया, तो सकुशल बरामद उनको जो है बाहर निकाल लिया गया और उसके साथ ही जो आसपास की जो कंपनियां हैं उनको सभी को खाली कराया जा रहा है जल्दी से जल्दी, क्योंकि आग जो है काफी वह जो रूप इसने ले लिया, इस जो केमिकल की फैक्ट्री की वजह से आग जो ज्यादा ना फैले तो उसको देखते हुए जो है तुरंत यहाँ पर दमकल विभाग की पांच से छह गाड़ियां मौके पर मौजूद हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया तमाम सारी जानकारी देने के लिए नितिन। उधर उत्तर प्रदेश की आगरा थाना सैया क्षेत्र के स्थित लदूखेड़ा प्राथमिक विद्यालय में डिजिटल मॉडल पर शिक्षकों की बड़ी लापरवाही सामने आई है, जहां समय से पहले ही स्कूलों में ताला जड़ छात्र छात्राओं की छुट्टी करा दी जा रही है और जिसका सोशल मीडिया पर अब वीडियो भी लगातार वायरल हो रहा है। तो ये तस्वीरें हैं, समय से पहले ताला लगा दिया गया है और देखिए किस तरीके से ये दरअसल हम आपको ये नीचे लोकेशन भी दिखा रहे हैं टेलीविज़न स्क्रीन पर कि कहाँ का ये मामला है और समय क्या है, क्योंकि किस तरीके से समय से पहले ही स्कूल को बंद कर दिया जा रहा है। ये समय देखिए, एक तारीख एक बजकर के बीस मिनट का ये समय है और एक बजकर के बीस मिनट पर ही ये आगरा का स्कूल है, प्राथमिक विद्यालय है जो बंद कर दिया गया है। बाईस तारीख की ये जो है, जिस तरह सात तारीख की ये घटना है पूरी, जो कि वीडियो बनाया गया है और सोशल मीडिया पर अब ये वायरल हो रहा है। ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता मयंक त्यागी हमारे साथ फोन लाइन पर बने हुए हैं। मयंक, क्या कुछ ये पूरा मामला है भाई? स्कूलों से समय से पहले ही स्कूलों, प्राथमिक स्कूलों को बंद कर दिया जा रहा है, छात्र छात्राओं को घर भेज दिया जा रहा है।
देखिए, कहीं ना कहीं देहात क्षेत्रों में काफी दूरी पर स्कूल होते हैं और जिस तरीके से शिक्षक जो कि लापरवाही बरतते दिखाई देते हैं, जहां तस्वीरों में आप साफ तौर पर इस वीडियो में देख सकते हैं किस तरीके से समय सारणी भी दिखाई जा रही है, लोकेशन भी दिखाई जा रही है।
हम्म।
अक्सर इस तरह के जब वीडियो सामने आते हैं तो जो शिक्षक और शिक्षिकाएं होते हैं, यानी कि जो जिम्मेदार होते हैं, इन वीडियो को फर्जी तरीके से बताते हुए उनको नागवार गुजरते हैं और अपना समय पे आना दिखाते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं जो जिस व्यक्ति ने बाकायदा इस पूरे वीडियो में लोकेशन गूगल मैप के माध्यम से सेट किया है। तो कहीं ना कहीं एक डिजिटल मॉडलाइजेशन जो कि योगी जी का सपना है और लगातार सपने को साकार करते हुए स्कूल और शिक्षा मंदिरों को कायाकल्प करते दिखाई दे रहे हैं, लेकिन शिक्षक जो कि जिम्मेदार है वो लापरवाही बरतते हुए शिक्षक जो है भविष्य बच्चों के खिलवाड़ में बिल्कुल माहिर दिखाई दे रहे हैं। समय से पहले ना तो वो स्कूल में पहुंचते।
मयंक, ये वीडियो आज का ही है क्योंकि सात तारीख का ये वीडियो इसमें साफ तौर पर नीचे देखा जा सकता है कि आज का ही वीडियो दिख रहा है और एक बजकर के कुछ मिनट का जो टाइम उसमें दिखा रहा है, शो कर रहा है, तो एक बजकर के बीस मिनट का। अब तक बीएसई के संज्ञान में ये वीडियो पहुंचा क्या? अगर पहुंचा तो उनकी तरफ से क्या कुछ कहा जा रहा है इस पूरे मामले को लेकर के?
देखिए, पूरा आ, मामला जो है सोशल मीडिया पर लगातार वायरल हो रहा है। जहां की जिम्मेदारों की अगर बात की जाए, बीएसए की बात की जाए, मामला संज्ञान में आ चुका है, लेकिन जांच जैसे आश्वासन, जैसे कि हर लापरवाही पे जिस तरीके से उच्च अधिकारी आश्वासन देते हैं जांच के, लेकिन जांच के नाम पर केवल खाना पूर्ति की जाती है और लापरवाह शिक्षकों को बढ़ावा देने का काम भी उच्च अधिकारियों की तरफ से किया जाता है। अगर एक बार भी कड़क तरीके से अगर कोई कार्रवाई होती है तो शायद हो सकता है कि पूरे जिले भर में जितने भी शिक्षक जो लापरवाह हैं, एक उदाहरण अगर देख लेते हैं तो उनकी भी कार्यशैली में बड़ा अच्छा सुधार।
हम्म बिल्कुल, कार्रवाई ऐसी होनी चाहिए कि नजीर बने, न केवल जांच का आश्वासन दिया जाए जिसके बाद से इस पर लगाम लग सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया तमाम सारी जानकारी देने के लिए मयंक। उधर गोला गोकर्णनाथ बीजेपी के विधायक स्वर्गीय अरविंद गिरी के हार्ट अटैक से मौत हो जाने के बाद गोला विधानसभा की सीट पर उपचुनाव कराया जा रहा है, जिसमें सपा ने पूर्व विधायक विनय तिवारी को अपना प्रत्याशी घोषित किया है। वहीं बीजेपी की तरफ से अभी कोई आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है। गोला गोकर्णनाथ सीट पर उपचुनाव की घोषणा कर दी गई है। सपा ने अपना प्रत्याशी भी घोषित कर दिया है। विनय तिवारी समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी होंगे। हालांकि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से अभी प्रत्याशी के नाम का ऐलान नहीं किया गया है। UP के कुशीनगर में श्रम और सेवा योजन मंत्री अनिल राजभर जनपद मुख्यालय के सर्किट हाउस पहुंचे, जहां उन्होंने जिलाधिकारी एस राजलिंगम से मुलाकात की। तो कुशीनगर दौरे पर मंत्री अनिल राजभर हैं और इस दौरान जनपद मुख्यालय के सर्किट हाउस पहुंचे और जिलाधिकारी से मुलाकात भी की इस दौरान उन्होंने। UP स्पेशल में फिलहाल इतना ही। खबरों के लिए आप देखते रहिए इंडिया वॉइस। नमस्कार।